Hi guys, welcome back to FinLife. और आज हम बात करने वाले हैं सिप्ला के बारे में, जो काफ़ी सही फार्मास्यूटिकल कंपनी है। फार्मा में जब से कोरोना का केस आया है और कोरोना की चीज़ें चलने लगी है, तब से तो आग ही लग गई है। मेरे को याद है मैंने फार्मास्यूटिकल फंड्स खरीदा था, निप्पॉन बैंकिंग फंड का फार्मास्यूटिकल फंड खरीदा था अप्रॉक्सीमेटली 145 रुपीज़ पर, और वो इंक्रीज़ करके अराउंड 210, 220 के आसपास हो गया है छः छः महीनों के अंदर अंदर। तो फार्मास्यूटिकल फंड बहुत बढ़िया चल रहे हैं, बहुत तेज़ ग्रो कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया रिटर्न्स फार्मास्यूटिकल फंड से आ रहे हैं। अभी देखें सिप्ला के बारे में पर्टिकुलरली इस स्टॉक की बात करते हैं तो वो म्यूचुअल फंड होल्डिंग कंपनी में 40.5% के आसपास की म्यूचुअल फंड होल्डिंग है कंपनी में, और डिविडेंड यील्ड कंपनी देती है 0.53% की। आगे देखें कंपनी का मार्केट कैप 60,000 करोड़ के आसपास है, और हमने कुछ टाइम पहले जब वीडियो बनाई थी उस समय कंपनी का मार्केट कैप 53,000 करोड़ था। कोरोना का टाइम भी आ गया, सब कुछ हो गया, लेकिन कंपनी का प्राइसेस इंक्रीज करे हैं ना कि डिक्रीज करे हैं। वो बहुत ही कमाल की बात है इस स्टॉक के लिए। आगे देखें कंपनी की जो टर्नओवर्स हैं वो मैसिवली इंक्रीज करे हैं। 2019 में 15,970 के टर्नओवर था, जो 2020 में 16,700 के आसपास करोड़ का टर्नओवर हो गया कंपनी का। प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की कंटिन्यूसली इंक्रीज करी है। 2016 में कंपनी का PROFIT था 1359 का, जो वो हर साल इंक्रीज करते गया धीरे धीरे। बीच में एक साल था जब ये प्रॉफिटेबिलिटी कम हुई थी 2017 में, और उसके बाद इंक्रीज करके 2020 तक ये 1546 के आसपास टच कर गया। कंपनी में अगर देखें तो PROFIT मार्जिन जो है, जो यूजुअली कंपनी PROFIT मार्जिन कमाती है, वो लगभग हर साल अपने टर्नओवर का 7 से 10% के बीच में कहीं कहीं कमाती है, जो बुरी फिगर नहीं है, क्योंकि हमने काफ़ी कंपनियों में देखा है जो 2-2% मार्जिन पर भी काम करती हैं, मतलब PROFIT उनका सिर्फ 2% का आता है नेट PROFIT. कंपनी की SALES की बात करें तो 5.36% से कंपनी की SALES continuously year on year increase करी है 2016 से लेकर 2020 तक, और कंपनी का अर्निंग पर शेयर इंक्रीज करा है 3.27% से। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अर्निंग पर शेयर और तेज़ इंक्रीज कर सकता है, क्योंकि कंपनी का जो 2019 का PROFIT था और जो 2020 का PROFIT था वो लगभग सेम था, मतलब पचास तीस चालीस करोड़ का ही फर्क पड़ा, लेकिन जो टर्नओवर था कंपनी का वो 700 करोड़ से बढ़ गया, तो काफ़ी फ़र्क पड़ गया इस चीज़ में। तो मतलब मेरे को लगता है कि और प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होनी चाहिए थी कंपनी की। कंपनी मार्केटिंग वगैरह में कहीं खर्चे कर रही होगी जिसकी वजह से इंक्रीज नहीं हुआ, लेकिन आगे इंक्रीज करने की उम्मीद हम बिल्कुल रखते हैं। कंपनी के ऑडिटर्स एकदम सॉलिड हैं और कंपनी का फ्यूचर का प्राइस निकालने की बात करते हैं हम। अगर देखें कंपनी का पीई बैंड चलता है बिटवीन 29.18 एंड 43.66 के बीच में कंपनी का पीई बैंड चलता है। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अगले आने वाले 5 सालों में अगर कंपनी ऑन एन एवरेज 10% का भी ग्रोथ रेट दिखाती है तो आपको लगभग 12% तक के रिटर्न्स ओवरऑल अगले 5 सालों में मिल सकते हैं। स्टॉक वैसे ही काफ़ी अच्छा बढ़ चुका है और करंटली स्टॉक का रेट देखें तो 749 चल रहा है। मेरे को याद है मैंने सबसे पहले जब इन्वेस्ट किया था सिप्ला में 4 साल पहले, उस समय 320, 310 रुपीज़ का रेट चला करता था, और फिर मैंने उसको सेल ऑफ कुछ टाइम कोरोना के पहले ही जब मैंने जनवरी में अपना पूरा पोर्टफोलियो सेल ऑफ करा उस समय बेचा। बाद में मेरे को लगने लगा सिप्ला ही एक स्टॉक था जो बहुत तेज़ बढ़ गया आफ्टर कोरोना और सारे स्टॉक्स नहीं बढ़े, तो शायद कर, लेकिन ओवरऑल तो मैं काफ़ी बच गया जब मैंने अपनी जनवरी में पूरा पोर्टफोलियो लिक्विडेट किया था। इसके साथ आगे देखें तो कंपनी का रिटर्न्स अगर देखते हैं तो आपको 12% देख, देखने को मिल सकता है अगले आने वाले पाँच सालों में। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 1350 के आसपास स्टॉक का रेट हो जाएगा। नियरेस्ट सपोर्ट देखें तो 708 पे नियरेस्ट सपोर्ट है। रेजिस्टेंस कंपनी की 813 पे रेजिस्टेंस है कंपनी की, और उस हिसाब से अगर आप मतलब जंप इन करना चाहें तो हल्का सा वेट करें, 720 के आसपास जंप करें स्टॉक के अंदर, जिससे कि आपको और बेटर रिटर्न्स मिल सके। असेट बेस देखें तो तेईस हज़ार करोड़ के असेट्स हैं कंपनी के पास। मार्केट कैप करीब अभी साठ हज़ार करोड़ चल रहा है। डेट कंपनी में तीन हज़ार दो सौ बारह करोड़ का डेट है और बुक वैल्यू कंपनी में दो सौ रुपये की है। तो दो सौ रुपये की बुक वैल्यू है और सेवन फोर्टी नाइन रुपीज़ का स्टॉक रेट करेंटली चल रहा है। बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाइड नहीं है, नहीं तो कभी कभार कुछ स्टॉक्स में देखो, फॉर एग्जांपल सन फार्मा या और कोई, तो कभी कभार ज़्यादा भी रहता है। दो सन फार्मा की अभी हालत टाइट है। इसके अलावा आगे देखें तो हमको ये लगता है कि कंपनी आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकती है, आप बिल्कुल खरीद सकते हैं। फार्मास्यूटिकल सेक्टर आगे ब्राइट है, कोरोना की वजह से तो और भी ब्राइट है और ग्रोथ अच्छी आ सकती है फार्मास्यूटिकल सेक्टर में। आपको कोई सोचने की बात नहीं रहेगी अगर आप जंप करेंगे 720 730 रुपये के आसपास। स्टॉप लॉस लगा के रखें चाहें तो अपना 690 रुपीज़ के आसपास का, और आप स्टॉक को प्लस कर सकते हैं। चाहें तो इसकी कवर्ड कॉल्स भी कर सकते हैं। सिप्ला फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में अवेलेबल है। आप स्टॉक जितना खरीदते हैं, अगर आप अच्छी क्वांटिटी में खरीद रहे हैं, मान लो चार पाँच लाख रुपए का स्टॉक खरीदते हैं, तो उसकी कवर्ड कॉल में एक कॉल ऊपर की बेचते चलेंगे तो आपको महीने के दो परसेंट के रिटर्न और मिल सकते हैं देखने को। इसके अलावा मैंने आपको नीचे लिंक दे रखा है, अगर आप सीखना चाहते हैं कवर्ड कॉल्स और ऑप्शंस वगैरह तो कोई ना कोई आपको ऑप्शन बहुत अच्छा मिल। एक बहुत अच्छी किताब है ऑडिबल का मैंने नीचे लिंक दे रखा है, गेट रिच विद ऑप्शंस की ये किताब है बाय ली लोवेल। ये मेरे को बहुत अच्छी किताब लगती है जो आपको ग्रोथ में बहुत बढ़िया हेल्प करेगी, और आप चाहें तो इसको ऑडिबल में जाकर क्लिक करके ख़रीद सकते हैं। ख़रीदना मतलब कि आपको फ्री मिलेगी पहली बुक। अगर आप ऑडिबल पे नीचे गिवन लिंक से साइन अप करते हैं तो आपको अपना क्रेडिट कार्ड डिटेल्स देनी पड़ेंगी या डेबिट कार्ड डिटेल्स, वो एक रुपये काटेगा फिर वो रिफंड कर देगा और आप सब्सक्रिप्शन हाथों हाथ कैंसिल कर सकते हैं। तो ना कोई पेमेंट लगेगा ना कुछ, लेकिन आप ऑडिबल ऑनलाइन ऑडिबल पे साइन अप करके आपको फ्री में किताब मिल जाएगी। ये एक्चुअली किताब पेड है और एक्सपेंसिव बुक है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो आपको ये आराम से फ्री में मिल जाएगी और आप शुरू कर सकते हैं चाहें तो। तो मैं आपको बहुत अच्छे ऐसे मेथड लाते रहता हूँ, बिल्कुल करिए, इतनी मेहनत करते हैं हम आपके लिए लेके आने के नए नए तरीके, PASSIVE INCOME GENERATE करने के, नए स्टाइल्स, नई चीज़ें, ऑनलाइन की इनकम, जिससे कि ऑनलाइन ही आप पैसे कमा सकें। स्टॉक मार्केट तो है ही ट्रेडिंग इन्वेस्टिंग करना, लेकिन स्टॉक मार्केट में रिस्क रहती है। तो मैं और भी नए ऑप्शंस लेके आया हूँ जिसमें आपको स्किल बहुत ही कम चाहिए, बहुत मिनिमलिस्टिक स्किल चाहिए और स्किल के साथ साथ आप बहुत अच्छे रिटर्न्स कमा सकते हैं। तो stay tune to my channel, जिससे कि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहें। मैंने कुछ ही समय के अंदर, कुछ ही टाइम के अंदर, अगर देखें एक हफ्ते के अंदर, पहले मैंने आपको बताया था अगस्त में, अ, बारह हज़ार रुपये कमाए ज़ीरो रिस्क के साथ ऑनलाइन अफिलिएट मार्केटिंग वगैरह कर कर और ऑनलाइन, ऑनलाइन ही तरीके से। इसी तरह बहुत सारे और स्ट्रैटेजीज़ हैं। इस बार मैं बताऊंगा आपको मैंने अक्टूबर में किस तरह कितने पैसे कमाए हैं और, अम, कितने रिटर्न्स आए हैं ऑनलाइन, अ, प्रोडक्ट सेलिंग करके और, अ, अफिलिएट मार्केटिंग करके। तो बहुत सारी ऑप्शंस हैं, आप घर बैठे बहुत पैसा कमा सकते हैं और इससे बढ़िया तरीका पैसा कमाने का है ही नहीं, क्योंकि पेमेंट फिक्स्ड आता है आपको। अगर आप इंडस्ट्री में जाते हैं, इंडस्ट्री में लगाते हैं, आपको मैसिव सेटअप करना पड़ता है। एक कंप्यूटर स्क्रीन से, एक छोटे से माइक से आप बहुत अच्छे रिटर्न्स कमा सकते हैं। तभी आप देखेंगे यूट्यूब पे लोग फ्लरिश कर रहे हैं, बैक टू बैक वीडियोस डालते हैं, क्योंकि बहुत मैसिव रिटर्न्स, बहुत पैसा आता है। मतलब आप ये मानोगे नहीं कि लोग यूट्यूब से, सिर्फ यूट्यूब के जरिए से लगभग पाँच पाँच छः छः लाख रुपए महीना कमा रहे हैं और ये ग्रोथ भी जो उनको मिली है ये सिर्फ एक साल के अंदर मिली है। तो अगर आप कोई ऐसा पोटेंशियल ला सकते हैं कि आप एक ही साल के अंदर पाँच लाख रुपए महीना कमाने का पोटेंशियल है, तो क्यों ना उसके अंदर टाइम दिया जाए जिससे कि आप ज़िंदगी भर पैसा कमा सको। प्लस ये ऐसी चीज़ है जो लॉन्ग टर्म में कहीं से भी करी जा सकती है। स्टॉक मार्केट्स भी ऐसी चीज़ है, कहीं से भी करी जा सकती है, लेकिन स्टॉक मार्केट में एक नेगेटिविटी अब जो मेरे को हल्की सी लगने लग गई है वो ये है कि रिस्क फैक्टर है और आपको रिटर्न के लिए वेट करना पड़ता है। लेकिन और ऐसी बहुत चीज़ें हैं, बहुत स्ट्रैटेजीज हैं जहाँ पर ज़ीरो रिस्क है, एक बार की मेहनत है और आप भूल जाओगे, आपको काफ़ी समय तक पैसा मिलता रहेगा। फिर आप एक बार मेहनत करोगे, फिर आप भूल जाओ उसके बारे में, आपको पैसा मिलते रहेगा। तो ऐसी स्ट्रैटेजीज बहुत अच्छी रहेंगी। अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट्स करिए और मेरे को बताइए, पूछिए मुझसे, मैं आपको बिल्कुल डेफिनेटली हेल्प करूँगा और आपको सजेस्ट करूंगा कि आप, अ, जो हमारा अफिलिएट मार्केटिंग का कोर्स है उसको भी लेकर देखें, क्योंकि वो आपको बहुत हेल्प करेगा। सिर्फ फोर्टीन नाइन्टी नाइन का कोर्स है जो आपको ये बताएगा किस तरह आपको स्टार्ट करना है स्टॉक मार्केट, अ, अफिलिएट मार्केटिंग में और किस तरह आप पैसे कमा सकते हैं regularly. So that's about it for this video. Video पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Signing off Siddhant Goyal from FinLife.